Hello everyone, welcome to Vedastra, the Hindu analysis for seventh of January 2023। आज है सात जनवरी और हम लोग देखेंगे सात जनवरी की सारे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स एंड जो भी आर्टिकल्स है द हिंदू न्यूज़पेपर में उसके एनालिसिस। सबसे पहला आर्टिकल जो हमारा ये है, सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसफ़र किया है अब खुद के पास जितने भी प्लीज़ है, जितने भी इंडिया के कोर्ट्स में जो हाई कोर्ट्स में प्लीज़ पड़े हुए थे सेम सेक्स मैरिज को लेके, उसको खुद के पास ट्रांसफ़र कर लिया सारी प्लीज़ को। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी अर्ज करी है कि पंद्रह फरवरी तक, पंद्रह फरवरी से पहले पहले इसके भी जो ओपिनियंस है related to same sex marriage इसको सुप्रीम कोर्ट को देने होंगे। और सुप्रीम कोर्ट पंद्रह मार्च तक जो इसके डिसीजन है वो बिल्कुल एकदम डिक्लेयर कर देंगे। तो सेम सेक्स मैरिज के सारे प्लीज़ अब सुप्रीम कोर्ट लेंगे और ये डिक्लेयर किए जाएंगे तेरह सॉरी तेरह मार्च तक डिक्लेयर कर दिए जाए जाएंगे। इसके बारे में ये न्यूज़ है। और चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़, ये है कुकी चीन रेफ्यूजी जो कि बांग्लादेश से मिजोरम में आ गए। कुकी चीन रेफ्यूजी कारण जो बांग्लादेश में हुआ इसके कारण मिजोरम में आ गए। और ये अब इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कैसे इन चीज़ों को टैकल करेंगे। ये जो रिफ्यूजीज है, ये जो शरणार्थी है, इसको कैसे हम लोग टैकल करेंगे डिपेंड करता है हम पे। अब ये पहले पहला केस नहीं है, ये देखो जो चकमा कम्युनिटी है इसकी भी, ये भी जो शरणार्थी है ये भी इंडिया में आए थे और इसे हम लोगों ने अच्छे से टैकल किया था। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर एरिया में ये आए थे। चकमा कम्युनिटीज बेसिकली ये जो बुद्धि बुद्धिस्ट है ये थे, मोस्टली बुद्धिस्ट थे चकमा कम्युनिटीज़ में। बस आपको इतना याद याद रखना है कि कुकी चीन जो रिफ्यूजी है ये मिजोरम में एंटर कर चुके हैं बांग्लादेश के थ्रू। और ये पे सी यहाँ पे हमारे बीएसएफ के जवान हैं जो कि बांग्लादेश बॉर्डर पे रहते हैं और ये यहाँ पे जो कुछ स्नैक्स वगैरह है वो प्रोवाइड करवा रहे हैं इन रिफ्यूजीज़ को। बस यही था। बाकी जो नेक्स्ट न्यूज़ है ये India GDP likely to grow seven percent this fiscal says National Statistical Office. National Statistical Office के द्वारा बोल दिया गया है कि इंडिया का जो जीडीपी है वो इस बार सात प्रतिशत पे ग्रो करेगा। 2022 में ये कहा गया था आठ पॉइंट सात प्रतिशत पर ग्रो करेगा, लेकिन ये गिर गया है सात प्रतिशत पे। कई सारे कारण होते हैं इनके। और ये जो डेटा है ना सात परसेंट, ये एडजस्ट नहीं होता, बदलते रहता है कभी कभी, आपको ये याद नहीं रखना है। बस इस आर्टिकल में मेन इंपॉर्टेंट थिंग क्या है, डेट इज जीडीपी। आपको पता होना चाहिए जीडीपी होता क्या है। जीडीपी का एक सिंपल फंडा मैं अगर बताऊँ ना तो जीडीपी क्या होता है, gross domestic product. Gross domestic production क्या होता है, जो <clears throat> इसका एक फॉर्मूला आप सीधा सीधा मान लो, ये क्या होता है, C plus I plus, plus G plus X minus M.
C for consumption, I for investment, G for government expenditure, X for export, M for import. यानी कि कंजप्शन, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर और एक्सपोर्ट को अगर हम जोड़ दें और उसमें से इंपोर्ट को घटा दें तो जो वैल्यू हमारी निकल के आएगी वही हमारा ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्शन कहलाएगा, जो भी जीडीपी होगी वही कहलाएगी। सो, बस यही था जीडीपी के बारे में। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ हम लोग मूव करते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो है हमारा है ये ये है जो बिहार, बिहार जो है, बिहार ने क्या किया है, कास्ट बेस्ड जो सर्वे है, कास्ट बेस्ड सर्वे बारह करोड़ लोगों का स्टार्ट कर दिया है आज से। In the second phase of the survey to be held from first April to thirty, thirtieth April, एक अप्रैल से तीस अप्रैल तक सेकेंड फेज किया जाएगा। अभी फर्स्ट फेज स्टार्ट हो चुका है आज से। बस इतना सा न्यूज़ आपको रखना है। कास्ट बेस्ड सर्वे किस स्टेट ने स्टार्ट किया, बिहार ने। नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट न्यूज़ जो है हमारा ये कॉफ़ी से रिलेटेड क्या हुआ है, कॉफ़ी फार्मर जो है केरला के मरियूर में, मरियूर में क्या किया इन्होंने, ऑर्गेनिक फार्मिंग करके अच्छा खासा बेनिफिट ले लिए हैं कॉफ़ी प्रोडक्शन से। ये जो कॉफ़ी प्रोडक्शन जो ऑर्गेनिक फार्मिंग के थ्रू किया गया है, यानी कि ना ही इसमें कोई पेस्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स यूज़ किया गया है, ना ही कोई केमिकल्स यूज़ किया गया है, बिल्कुल एकदम ऑर्गेनिक तरीके से इसको उपजाया गया है यहाँ पे कॉफ़ी को। और ये जो कॉफ़ी है ये इसको एक्सपोर्ट किया गया है जर्मनी, यूएस, यूके में, जर्मनी, यूएस, यूके में, और अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे इसको देखने को मिला है कॉफ़ी प्रोडक्शन में, कॉफ़ी के जो फार्मिंग है इसमें। बात हो रही है कॉफ़ी की, तो कॉफ़ी के बारे में हम लोगों को पता होना चाहिए कॉफ़ी का कुछ चीज़ें। जैसे इंडिया में जो कॉफ़ी प्रोडक्शन होती है ये दो टाइप की होती है, कौन कौन से, एक अरेबिका और रोबस्टा। इसमें से अरेबिका जो है ये अच्छा किस्म का कॉफ़ी माना जाता है क्योंकि इसमें जो फ्लेवर होते हैं, जो फ्लेवर और इसके जो सुगंध होते हैं ये अच्छा होता है, एरोमेटिक फ्लेवर होता है रोबस्ट अरेबिका का रोबस्टा से। क्लाइमेटिक कंडीशन की बात करें तो कॉफ़ी जो है ये पंद्रह डिग्री सेल्सियस से अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस के तापमान पे होनी चाहिए। इसके साथ साथ जो वर्ष बारिश होनी चाहिए, वर्षा डेढ़ सौ सेंटीमीटर से ढाई सौ सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। और ये बेसिकली नहीं टॉलरेट कर पाएगा फ्रॉस्ट या सोन स्नोफॉल। टेम्परेचर तीस डिग्री से ज़्यादा हो तो ये कॉफ़ी के प्लांट उसे टॉलरेट नहीं कर पाएंगे। इसके साथ साथ स्ट्रॉन्ग सनशाइन भी नहीं होना चाहिए, कड़ी धूप भी नहीं होना चाहिए। जनरली ये ग्रो किए जाते हैं एक पेड़ छायादार वाली जगह पे। Coffee is largely production produced in the southern part of India. Coffee जो है maximum southern part of India में प्रोड्यूस किए जाते हैं। लेट्स से ये सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया है, यहाँ पे कर्नाटका है, यहाँ पे केरला है, इधर तमिलनाडु है और इधर आंध्रा है। इन्हीं राज्यों में बेसिकली कॉफ़ी प्रोडक्शन होता है ज़्यादातर। छोट कुछ एरिए में, कुछ जो सदर्न पार्ट है उड़ीसा, उड़ीसा का, वहाँ भी कॉफ़ी प्रोडक्शन किया जाता है। Karnataka is the largest producer accounting for about seventy percent जो कॉफ़ी का प्रोडक्शन होता है ये अकेले एक पूरी इंडिया में कर्नाटका से करता है।
प्रोड्यूसर स्टेट्स की बात करें तो मेनली जो कॉफ़ी है ये हमारे कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में होते हैं प्रोडक्शन कॉफ़ी का। एक्सपोर्ट्स ये जो है अगर हम फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की डेटा के अनुसार बात करें तो एक्सपोर्ट्स करने में इंडिया जो है पूरे विश्व में आठवां स्थान पर कॉफ़ी वो एक कॉफ़ी का एक्सपोर्टर है। What is the coffee board of India? ये कॉफ़ी बोर्ड ऑफ इंडिया क्या होते हैं? अलग अलग बोर्ड सेटअप किए गए हैं एक्चुअली। ये क्या है, जो कॉफ़ी बोर्ड है, फिर हमारे टी बोर्ड है, रबड़ बोर्ड है, फिर और एक बोर्ड है वो आ, जो तम्बाकू के बोर्ड होते हैं ना, टोबैको बोर्ड, ये सारे बोर्ड्स बेसिकली सेटअप किए गए हैं। कॉफ़ी बोर्ड का जो हेडक्वार्टर है ये आपको कर्नाटका में भी में ही देखने को मिलेगा, चिकमंगलूर डिस्ट्रिक्ट में। आ, आ, ये जो टोबैको है ये गुट्टू गुंटूर में है, आंध्र प्रदेश में। और ये सॉरी ये टोबैको नहीं, टी टी का हेडक्वार्टर कोलकाता में देखने को मिलेगा आपको, कोलकाता में। और ये टोबैको, टोबैको आर क्यों दे दिए, टोबैको होगा ना, टोबैको का जो प्रोडक्शन ज़्यादा होता है वो आंध्र प्रदेश में होता है। और आपको ये भी आंध्र प्रदेश के अंदर ही इसका टोबैको बेड का जो हेडक्वार्टर वो देखने को मिलेगा गुंटूर में, G U N T U R, Andhra Pradesh में। इसके बाद आ, एक टी और ना बताया था, एक रबड़ ना, या टी नहीं वो उल्टा कर दिए, रबड़ मतलब क्या होता है, रबड़ का जो हेड रबड़ बोर्ड है उसका हेडक्वार्टर कोट्टयम केरला में आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली ये है क्या ना कि कॉफ़ी का हेडक्वार्टर कर्नाटका में, क्योंकि कर्नाटका लार्जेस्ट प्रोडक्ट प्रोड्यूसर है कॉफ़ी का। टी का हेडक्वार्टर कोलकाता में, बिकॉज असम और जो कोलकाता वेस्ट बंगाल का दार्जिलिंग वाला एरिया है, ये काफ़ी सारा टी प्रोडक्शन में नंबर वन है इंडिया में, काफ़ी ज़्यादा टी प्रोडक्शन यहाँ से होता है। इस कारण से कोलकाता में इसका जो वो है टी बोर्ड, उसका हेडक्वार्टर वहाँ पे है। इसी तरीके से जो टोबैको बोर्ड है, टोबैको आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, इस कारण से गुंटूर में वहाँ पे इसके हेडक्वार्टर है। रबड़ के बोर्ड की बात करें तो रबड़ कोट्टयम केरला में सबसे केरला में कोट्टयम में इसका हेडक्वार्टर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे है the coffee board is statutory body, statutory organisation. Statutory organisation क्या होता है, बेसिकली जो एक्ट के थ्रू बनाए जाते हैं, जो कि बना है कॉफ़ी एक्ट 1942 के थ्रू, कॉफ़ी बोर्ड हमारे इंडिया में। And functions under the administrative control of the ministry of commerce and industry. Coffee board किसके अंदर में काम करती है, commerce of industry, commerce and industry ministry के अंदर काम करती है। जिस बोर्ड में लगभग तैंतीस मेंबर्स, लगभग नहीं एक्चुअल में तैंतीस मेंबर्स होते हैं यहाँ चेयरपर्सन के साथ। इट्स हेडक्वार्टर इन बेंगलुरु। यहाँ पे मैंने आपको लिख भी दिया है, ये जो कॉफ़ी प्रोडक्शन है, कॉफ़ी बोर्ड कॉफ़ी बोर्ड बेंगलोर में, रबर बोर्ड कोट्टयम में, देन टोबैको बोर्ड गुंटूर में, टी बोर्ड कोलकाता में। तो ये छोटी छोटी नॉलेज आपको रखनी चाहिए, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन कभी ना कभी बन ही जाते हैं। ये है हमारे जो एनसीसी है, इनसे रिलेटेड न्यूज़ है। क्या हुआ है, हमारे जो रिपब्लिक डे ये आने वाले हैं अब, कब, 26 जनवरी को। इसको लेके यहाँ पे तैयारी चलाई जा रही है। 19 नेशंस के अलग अलग जो एनसीसी है वो रिपब्लिक डे कैंप में, रिपब्लिक डे परेड में शामिल होंगे और इसको बोला कि अभी ट्रेनिंग दी जा रही है कैंप में। इसी के बारे में न्यूज़ है। एनसीसी के बारे में बेसिकली न्यूज़ है, तो चलिए हम लोग एनसीसी के बारे में अच्छी से नॉलेज ले लेते हैं। एनसीसी जो हमारे देश में है, इसका फुल फॉर्म होता है national cadet corps corps. The NCC was found in 1948, 1948 में एनसीसी को बनाया गया on the recommendation of the Kunzru committee. ये कुंजरू, कुंजरू, कुंजरू नाम आपको याद रखना है। On the recommendation of the Kunzru committee and has its roots in British era uniformed youth entities like university officer training corps. The NCC also explained later on to include the girls 1949, provide equal opportunity to women willing serve the country's defense. 1946 में एनसीसी आया जिसमें सिर्फ बॉयज़ को लिया जाता था, बट 1949 में गर्ल्स को भी इसमें अलाउ किया गया। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये मिनिस्ट्री कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आती है और ये हेडेड किए जाते हैं director general of 3 star military rank के द्वारा। आगे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो नेक्स्ट आर्टिकल जो है हमारा आता है ये राजनाथ सिंह जो है ये विजिट करते हैं इंदिरा पॉइंट में, interact with troops. Indira point की यहाँ पे बेसिकली बात हो रही है, इसलिए मैंने इस आर्टिकल को यहाँ पे डिस्कस करना चाहा। इंदिरा पॉइंट बेसिकली है कहाँ पे, इंदिरा पॉइंट जो है हमारा ये, इंदिरा पॉइंट जो है हमारा ये बेसिकली अंडमान और निकोबार वाले जो एरिया है, अंडमान और निकोबार वाले एरिया, यानी कि ये ऊपर में अंडमान आइलैंड होता है, नीचे में निकोबार आइलैंड। निकोबार आइलैंड का जो सबसे सदर्न मोस्ट पार्ट है उसे ही हम लोग कहेंगे इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट उसका नाम दिया गया, यानी कि इंदिरा टोटल हमारा अगर भारत की बात करें तो भारत का जो सबसे सदर्न पार्ट है डैट इज़ इंदिरा पॉइंट। बस यही मैं इसमें आपको बताना चाह रहा था इस आर्टिकल के थ्रू, बाकी इसमें कुछ है नहीं, बाकी आप लोग पढ़िएगा, उसमें अच्छे से समझ में आ जाएगी सारी चीज़ें। आगे हम लोग चलते हैं, आगे जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है, ये आर्टिकल कहीं ना कहीं हमारे बिजनेस पेज से है और ये बिजनेस पेज में हुआ क्या है इस आर्टिकल में देखिए, जो हमारा जो स्टील, स्टील का जो एक्सपोर्ट है, वन मिनट, स्टील का जो एक्सपोर्ट है ये हाफ हो गए हैं, कहीं ना कहीं हाफ हो गए हैं, आधे हो गए हैं स्टील का एक्सपोर्ट। क्यों हुआ है? क्योंकि जो कंट्रीज़ है स्टील ले रहे थे, स्टील हमसे खरीद रहे थे, वो कम कर दिया खरीदना। अराउंड 54% यहाँ पे स्टील की जो एक्सपोर्ट्स है वो गिर चुकी है, एक गिर के 54% पे आ चुकी है स्टील का एक्सपोर्ट।
बात हो रही है यहाँ स्टील की। ये जो डेटा है ये अप्रैल से दिसंबर जो पिछले साल है उसका ये डेटा है, यानी कि पिछले साल में हमारा स्टील का एक्सपोर्ट बिल्कुल घट के चौवन प्रतिशत पे आ चुकी है। बात करते हैं स्टील की, तो हमारे जो स्टील का जो स्टील है ये प्रोडक्शन की बात करते हैं तो क्या स्टेटस है हमारे production. India is currently the world's second largest producer of crude steel. जो कच्चा स्टील है इसका प्रोड्यूसर सेकेंड लार्जेस्ट है वर्ल्ड में। प्रोड्यूसिंग 120 मिलियन मिल 120 मिलियन टन जो क्रूड स्टील है ये फाइनेंशियल ईयर 21 से 22 में हम लोगों ने प्रोड्यूस किया था। 80 प्रतिशत से ज़्यादा कंट्री का जो रिजर्व्स है स्टील का, ये उड़ीसा, झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़ और नॉर्दर्न रीजन ऑफ आंध्र प्रदेश में है। इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट जो स्टील प्लांट्स हैं हमारे, ये कहाँ कहाँ हैं? ये है भिलाई छत्तीसगढ़ में, दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में, बर्नपुर वेस्ट बंगाल में, जमशेदपुर झारखंड में, राउरकेला उड़ीसा में, बोकारो झारखंड में। राउरकेला भी हाल ही में न्यूज़ में था क्योंकि राउरकेला जो उड़ीसा में है, यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा hockey stadium Birsa Munda hockey stadium जो इनॉग्रेट है ये पाँच जनवरी को ही किया गया है उड़ीसा के सीएम श्री नवीन पटनायक जी के द्वारा। और तेरह से उनतीस जनवरी तक यहाँ पे वर्ल्ड हॉकी कप खेले जाएंगे। इस कारण से राउरकेला जो उड़ीसा में ये न्यूज़ में है। इसके साथ साथ राउरकेला में स्टील प्लांट भी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो कंपोजिशन है, सॉरी कंजप्शन, कंजप्शन है जो इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है फिनिश्ड स्टील इन 2021। सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर भी है, सेकेंड लार्जेस्ट कंज्यूमर भी है in the world India. That is about all about steel. And इसके साथ साथ चाइना जो है सबसे बड़ा कंज्यूमर है वर्ल्ड में स्टील का, according to world steel association के अनुसार ये डेटा बोली गई है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे जो बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कंट्रोल करने का। क्या चीज़ कंट्रोल करने का? इन्फ्लेशन को। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का ये किसकी द्वारा बात की जा रही है? ये हमारी बात की जा रही है आरबीआई के जो चेयरमैन है, आरबीआई के जो गवर्नर है, सॉरी चेयरमैन नहीं गवर्नर शक्तिकांत दास जी के द्वारा ये बातें की जा रही है। ठीक है, इनका कहना है कि आ, हमारा जो अब टारगेट होना चाहिए taming inflation is top priority for South Asian nations. हमारे लिए जो साउथ एशियन नेशंस है इसके इन सारे नेशंस के लिए जितने भी आ, ये इन्फ्लेशन है इसको कंट्रोल करने का, इनको टेमिंग करने का, टेमिंग मतलब बेसिकली कंट्रोल करना। ये आर्टिकल में एक आया था जो वो जल्लीकट्टू वाला आर्टिकल था ना, वो बुल के जो यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये बुल है तो बुल को यहाँ पे पकड़ के वो टेमिंग करने किया जाता था, यानी कि उसको कंट्रोल किया जाता था। वहाँ से आप इस वर्ड को भी याद कर सकते हो, टेमिंग मतलब कंट्रोल समथिंग। सो बात की जा रही है कंट्रोल करने की, क्या चीज़? इन्फ्लेशन को। आ, जो इन्फ्लेशन है ये मैक्सिमम टू मैक्सिमम सिक्स परसेंट होना चाहिए, बता रहा हूँ क्या होता है, और मिनिमम टू परसेंट होना चाहिए। बेसिकली यहाँ पे फंडा होता है plus minus four, plus minus four मतलब मैक्सिमम जा सकती है six percent inflation, minimum four percent, minimum अगर चार में से दो घटाए तो दो प्रतिशत तक हमारी इन्फ्लेशन होनी चाहिए, कम से कम दो प्रतिशत इन्फ्लेशन होना ही होना चाहिए, मैक्सिमम छः प्रतिशत होना चाहिए। लेकिन देखा क्या गया है कि पिछले सालों में इन्फ्लेशन जो है ये सात प्रतिशत से भी ज़्यादा चली गई है। इस कारण से चिंता का विषय बन जाता है महंगाई। तो महंगाई को रोकना है और महंगाई पे हमें जो स्ट्रिक्ट एक्शंस है वो लेने हैं। ये आरबीआई के गवर्नमेंट गवर्नर शक्तिकांता दास जी के द्वारा कही गई बातें हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे उसमें डिस्कस करेंगे। और ये सारे आर्टिकल्स खत्म हो गए, अब हम लोग पहुँचेंगे एडिटोरियल वाले सेक्शन पे। तो सबसे पहले एडिटोरियल वाले सेक्शन पे जो हम लोग बात करेंगे ये है क्राइसिस जो कि इंटरनेशनल लॉ में हो रही है। अभी क्या क्राइसिस हो रही है इंटरनेशनल लॉ में, बात यहाँ पे ये की जा रही है राइटर के द्वारा। ये राइटर का राइटर जो है ये प्रभास रंजन जी, इनका कहना है कि जो इंटरनेशनल लॉज है, जितने भी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हैं और भी जो लॉज यूएन के द्वारा बनाए गए हैं बेसिकली, उसका कहीं ना कहीं वायलेशन देने देखने को मिला गया है। वायलेशन क्या कि जैसे अभी रसिया युक्रा यूक्रेन वॉर चल रहा है, या फिर जो वो यूएसए है वो भी कई सारे लॉज को वायलेट किया है, बेसिकली इंटरनेशनल जो लॉ है उनको वायलेट किया है। इन सारी चीज़ों के बारे में इस आर्टिकल पर्टिकुलर आर्टिकल में बात की गई है। अब बाकी कुछ इसमें इंपॉर्टेंट है नहीं, आप इजीली इन सारी चीज़ों को देख लोगे जो बातें की गई है इसमें। बेसिकली कुछ ऐसा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है नहीं इसमें, जहाँ तक मुझे लगा। तो इस आर्टिकल को आज हम लोग नहीं करेंगे डिस्कस। बाकी छोटी छोटी बातें इसमें दिया हुआ है, आप पढ़ोगे इसे तो ईजिली समझ में आ जाएगी सारी चीज़ें। नेक्स्ट आर्टिकल है पॉलिटिकल पार्टी जो है ये कंपनी की तरह नहीं लग रहा आपको, ये बातें कही जा रही है रुचि गुप्ता जी के द्वारा, मेरे द्वारा नहीं, ठीक है। पॉलिटिकल पार्टी जो ये कंपनी की तरह लग रही है, ये बातें इनके द्वारा की जा रही है। ये आर्टिकल है बेसिकली, बाकी मुझे नहीं लगता ये भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल है कोई। अच्छा, बस छोटी छोटी बातें इसमें, वही फालतू की बातें दी हुई है इसमें। शायद अगर आप इंग्लिश जो कॉम्प्रिहेंशन पार्ट को इम्प्रूव करने के लिए पढ़ोगे तो पढ़ सकते हो, बाकी ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं इसमें भी। सो अब आई थिंक सारे आर्टिकल्स हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, बाकी कुछ तो बचा नहीं है कवर करने को। एंड हाँ, सारी चीज़ें हम लोगों ने कवर कर ली है। अब बाय करने का समय आ गया है। So thank you so much for watching. मिलेंगे कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए। Thank you so much watching, bye bye, good bye.